तो गाइस आज हम खेलने वाले हैं indian bike driving 3d की 95% कॉपी की गई गेम जो कि है indian bike super 3d। इस गेम के अंदर हमें मैप वही indian bike driving 3d वाला देखने को मिलता है, लेकिन मैप में जो अंदर चीजें हैं ना बिल्कुल यार इस गेम से डिफरेंट हैं। Like ghost house, aliens, hospital and even के इस गेम के अंदर हम चांद पर भी जा सकते हैं। गाइस अगर आपको भी ये गेम खेलना है तो प्ले स्टोर पर मत जाना, क्योंकि वहां पर तुम्हें ये गेम नहीं मिलेगी। बस वीडियो के एंड तक देखना। इस वीडियो के अंदर ही मैं तुम्हें लिंक दे दूंगा कि मैंने कहां से डाउनलोड करी एंड तुम भी वहां से जाकर डाउनलोड कर लेना। लाइक सब्सक्राइब पहले ही ना करना, वीडियो के एंड तक लाजमी देखना। गाइस गेम ओपन करने के बाद जैसे ही सबसे पहले हम चैलेंज मोड में जाते हैं तो यहाँ पर हमें छह चैलेंजेस मोड देखने को मिल जाते हैं। ये चारों मोड तो अपनी indian bike driving 3d वाले हैं, लेकिन ये जो लास्ट वाले दो मोड है ना बिल्कुल न्यू है। इन दोनों मोड्स को तो हम आगे ट्राई करेंगे। अभी सबसे पहले मैं अपनी गेम को न्यू करके प्ले करता हूँ कि भाई यहाँ पर देखते हैं कि अपनी गेम कहाँ से स्टार्ट होती है। ओके तो गाइस अपनी गेम स्टार्ट हो चुकी है। इस गेम में भी अपना same Indian bike driving 3d वाला फ्रैंकलिन कैरेक्टर है। भाई यहाँ पर अपने को एक बेड देखने को मिलता है, एक कंप्यूटर, कंप्यूटर भी वही IBD 3D game वाला ही। आगे चलकर देखते हैं कि क्या क्या देखने को मिलता है। वैसे मैं अपनी फ़ोन में देखते हैं कि कपड़े चेंज कर सकते हैं। हाँ भाई यहाँ पर तो पैंट शर्ट मास्क सब कुछ हम चेंज कर सकते हैं। यार सच में इस गेम के डेवलपर्स ने तो कोई कमी कॉपी करने में नहीं छोड़ी भाई, सब full Indian bike driving 3d वाली फील आ रही है। वैसे ऐसा भी नहीं है, इस गेम के अंदर बहुत सारी न्यू न्यू चीज़ें भी हैं जो कि मैं आज आपको आगे दिखाने वाला हूँ। बस वीडियो को एंड तक देखना, बहुत मज़ा आने वाला है।
अच्छा।
सबसे पहले गाइस हमें शहर के बीचों बीच एक बहुत ही बड़ा सा घर देखने को मिलता है। लिटरली यार ये घर बहुत ही खूबसूरत है, लेकिन यार इसके सेकंड फ्लोर के अंदर हम नहीं जा सकते। इसके बाहर एक स्विमिंग पूल भी देखने को मिल जाता है, इसके अंदर देखते हैं हम स्विम कर सकते हैं। हाँ भाई हम स्विमिंग भी कर सकते हैं। अभी दोस्तों देखते हैं कि इस गेम के अंदर चीट कोड डायल कर सकते हैं क्या। यहाँ पर मैंने टार्जन वाला चीट कोड डायल कर दिया। वेट भाई यहाँ पर तो ये same as Indian bike driving 3d जैसी टार्जन आ चुकी है। देखते हैं कि मेरी जो फेवरेट बाइक है जेड एक्स टेन are आ जाती है क्या। वो भाई वो यहाँ पर तो इस गेम में चीट कोड्स को भी कॉपी कर दिया गया है। मैं ऐसा करता हूँ indian bike driving 3d वाली थार रॉक्स को स्पॉन करके देखता हूँ, लेकिन यार यहाँ पर ये कार स्पॉन नहीं हुई। जैसे ही मैंने मॉडिफाइड थार को स्पॉन किया तो वो आ चुकी है। देखते हैं कि फॉर्च्यूनर आती है। यहाँ पर मैंने 1000 डायल करके फॉर्च्यूनर को भी भाई साहब स्पॉन कर दिया है। लिटरली यार इस गेम को इतना कॉपी किया गया है कि जो चीट कोड्स है ना वो भी indian bike driving 3d वाले हैं।
एकदम इन्होंने वक्त बदल दिया, जज्बात बदल दिए, जिंदगी बदल दी।
वैसे गाइस गेम प्ले करने में बिल्कुल अच्छा है, लेकिन यार इसकी कैमरा सेटिंग्स बिल्कुल घटिया है।
खाओ माँ कसम।
गाइस मैंने सोचा है कि अपना जो न्यू घर है उसको घूम लेते हैं। यहाँ पर तो भाई साहब इस घर को हॉस्पिटल में चेंज कर दिया गया है।
वेट भाई एंड हॉस्पिटल, ये बाहर से हॉस्पिटल लिखा है, लेकिन बाहर से इसका जो स्ट्रक्चर है वो बिल्कुल पुलिस स्टेशन वाला है। अंदर चल कर देखते हैं। सामने तो यार ये पुलिस स्टेशन वाली बेंच और कुर्सियाँ रखी है। यहाँ पर जेल में भी बहुत सारी कुर्सियाँ हैं, लेकिन जेल वाला दरवाज़ा नहीं है। ऊपर में सेकंड फ्लोर पर देखते हैं। वेट भाई यहाँ पर तो बेड रखे हैं। चलो यार अभी पुलिस स्टेशन देखने चलते हैं कि उसको किस चीज़ में चेंज कर दिया गया है। लेकिन इससे पहले गाइस देखते हैं कि हम एनिमल्स को स्पॉन कर सकते हैं। यहाँ पर मैंने सिक्स हंड्रेड लिखकर भाई डॉग को स्पॉन कर दिया है। इस डॉग के ऊपर भी हम चढ़ सकते हैं। वाह भाई वाह, बिल्कुल indian bike driving 3d वाली फील आ रही है। लेकिन यार इसके जो कंट्रोलिंग है ना कुत्ते की बहुत ही बेकार है। गाइस मैं दूसरे जानवरों को स्पॉन करके देखता हूँ। यहाँ पर मैंने 50 डायल करके एक वेलोसिरैप्टर को स्पॉन कर दिया गया है। ये क्या मेरे पीछे क्यों आ रहा है? एक तो मेरे पीछे आ रहा है, दूसरे ज़मीन के अंदर घुस गए। मैं ऐसा करता हूँ, ऐसे जल्दी से अपनी गन निकाल कर मार लेते। यहाँ पर मैंने अपनी गन निकाल, ये तेरी ऐसी की तेसी बेटा भाई सब तो जल्दी से निकल जा। लेकिन वेट यार इसकी आंखें देखी, बिल्कुल यार ऐसा लग रहा था कि जैसे इसके अंदर कोई भूत वूत हो। खैर गाइस अभी मैं आ चुका हूँ पुलिस स्टेशन में। ये बिल्कुल same Indian bike driving 3D वाली है। इसके अंदर बहुत सारे एनपीसीज बैठे हैं, जेल में भी एक कैदी बैठा है। ऐसा करता हूँ ये जो पुलिस वाले इन्हें मार कर देखते हैं। तीन तेरी ऐसी की तैसी, पहले तो इस बीच वाले को मारते हैं। वेट भाई ये तो मेरी तरफ आ रही है, इसकी तो भैंस की यार इसको मैंने हेडशॉट मार दिया, लेकिन इसको तो यार कुछ भी नहीं हो रहा। जल्दी से पहले बाहर निकलते हैं, इसके बाद इनको मारने की कोशिश करते हैं। अभी पीछे वाले पुलिस वाले भी मुझे मारे। वेट भाई सब यहाँ पर तो इन्होंने देरी नहीं करी मुझे मारने में। चलो खैर कोई नहीं, अभी मैं गेम का दूसरा जो न्यू मोड है गोस्ट हाउस वाला उसको ट्राई करके देखता हूँ। यहाँ पर भाई साहब मैंने गोस्ट हाउस के मोड को ओपन कर दिया है, अपनी गेम लोडिंग हो रही है। देखते हैं कि इसमें जो भूत दिखाया गया है वो हमें खाता है या नहीं, या ऐसा ना हो कि अपना फ्रैंकलिन उसे खा ले। अभी यहाँ पर अपनी गेम ओपन हो चुकी है, सामने ही वाइट कलर वाला भूत भाई सब अपनी तरफ आ रहा है। मैं जल्दी से यहाँ से निकलता हूँ, लेकिन यार यहाँ से भागने से अच्छा है कि इसको मार कर देखते हैं। मैंने यहाँ पर अपना आरपीजी लॉन्चर निकाल दिया है। तेरी ऐसे की तैसी। वेट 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 भाई ये क्या, इसको मारने की कोशिश करी लेकिन मैं खुद ही मर गया। कोई बात नहीं है, ऐसा होता रहता है। अभी मैंने दूसरी दफ़ा ये गोस्ट हाउस वाला मोड ओपन कर दिया है। सबसे पहले मैं nine two one nine nine one two nine dial करके अपनी हेल्थ अनलिमिटेड कर देता हूँ। यहाँ पर ही आ रहा है तो जल्दी से मैंने इसको एक ब्लास्ट कर दिया, दूसरा ब्लास्ट कर दिया, लेकिन इससे तो कुछ भी नहीं हुआ। ओ भाई ये मेरी पीछे आ रहा है, जल्दी से मैं यहाँ से निकलता हूँ। यार मैंने अपना आरपीजी लॉन्चर रख दिया है। सामने वाली हवेली की सीढ़ियों पर चढ़ कर इसे गन से मारने की कोशिश करते हैं। मैं ऐसा करता हूँ इस घर के अंदर जा सकता हूँ क्या? मैं यहाँ पर मैंने जंप कर दिया है, भाई साहब ये गोस्ट आ चुका है, ये तो मुझे खा भी रहा है। लेकिन वेट यार यहाँ पर तो इसका दरवाज़ा लॉक था, मैं इसके अंदर नहीं जा सका। अभी यार भागने से ही काम चलेगा। मैं ऐसा करता हूँ, वैसे मेरी हेल्थ वैसे भी अनलिमिटेड है, कुछ भी मुझे नहीं होगा। तो मैं 400 लिख कर जेड एस टेन आर बाइक को स्पॉन कर लेता हूँ।
जल्दी से इसके अंदर बैठते हैं, लेकिन इससे पहले मैं ऐसा करता हूँ कि फाइव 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 डायल करके अपना गोस्ट राइडर बाइक स्पॉन करते हैं। एंड अभी तुम देखना कि मैं कैसे इस गोस्ट को जला देता हूँ। भाई साहब यहाँ पर तो मैं इसके ऊपर गाड़ी भी चढ़ा रहा हूँ, लेकिन इसमें इतनी ताकत है कि भाई ये मुझे पीछे खींचता हुआ जा रहा है। इससे तो यार कुछ भी नहीं हो रहा। इसका मतलब कि यार इस गोस्ट की हेल्थ भी अनलिमिटेड है। इसका मतलब कि गाइस यार इस गेम के अंदर हम इस गोस्ट को नहीं मार सकते। तो चलो अभी एलियन वाला मोड ट्राई करते हैं। ओके तो गाइस मैंने अपना मून वाला मोड ओपन कर दिया है। सामने मुझे एलियन देखा, ये क्या है, इसके अंदर मैं जा सकता हूँ कि भाई यहाँ पर मैं इसके अंदर चला गया हूँ। वेट, ये मैं कहाँ पर आ गया? और वहाँ पर रात थी, यहाँ पर दिन है। भाई साहब यहाँ चारों तरफ कुछ भी नहीं देख रहा, बस ये एक पोर्टल है तो इसके अंदर चलते हैं। लेकिन इससे पहले मैं ऐसा करता हूँ, यहाँ पर भी दिन है ना, इसको नाइन नाइन डायल करके नाइट मोड में कन्वर्ट कर लेता हूँ। अभी यहाँ पर अपने नाइट मोड हो चुका है। अभी वहाँ चल कर देखते हैं चांद पे, सामने वाला चांद है, इस पोर्टल के ज़रिए हम वहाँ पर जाएंगे एंड देखेंगे कि वहाँ पर दिन हो चुका है या रात है। तो भाई साहब मैं इस चांद में आ चुका हूँ एंड यहाँ पर तो भाई साहब बिल्कुल अंधेरा है। सामने एक एलियन उदास होकर आराम आराम से पता नहीं कहाँ पर जा रहा है। तो इसको मैं कोशिश कर रहा हूँ, सोच रहा हूँ कि इसको मार लूँ। अपना स्नाइपर निकालते हैं। वेट भाई सामने एक और भी एलियन है, कोई बात नहीं, इनको आरपीजी लॉन्चर से मारते हैं। यहाँ पर तीन एलियन, एक आरपीजी लॉन्चर तो मिस हो गया, दूसरे से दो मर गए एंड तीसरे से फाइनली तीसरा भी मर चुका है। यहाँ पर यार मैं ना मॉन्स्टर फॉर्च्यूनर को स्पॉन करके उसको चलाने की कोशिश करता हूँ। वेट यार जब हम चीट कोड कोई डायल करते हैं तो कार ऊपर से नीचे आती है, लेकिन ये तो नीचे से ऊपर जा रही है। मैं ऐसा करता हूँ जेड एक्स टेन are मैंने स्पॉन कर लिए, इसमें बैठ जाते हैं एंड वो जो अपनी फॉर्च्यूनर अभी नीचे गिरी है उसके पास चलते हैं। लेकिन यार यहाँ पर ना अपनी गाड़ी बिल्कुल स्लो चल रही है, पता नहीं यार ऐसा क्यों हो रहा है। सामने वाले दो एलियन हैं तो इनको तो मैं जल्दी से साइड से निकल लेता हूँ। एंड भाई यहाँ पर अपनी गाड़ी ने तो इतना बड़ा जंप कर दिया। वैसे यहाँ पर ये छोटा सा माउंटेन था लेकिन इतना बड़ा जंप, I think कि यार मून की ग्रेविटी ना 1.68 मीटर पर सेकंड है, इसलिए ऐसा हो रहा है। यहाँ पर मैंने जंप कर दिया। अभी तुम देखना कि अपना जो प्लेयर है फ्रैंकलिन कितनी देर के बाद जाकर ज़मीन पर गिरेगा। तुम देख ही सकते हो गाइस यार ये बिल्कुल स्लोली स्लोली आराम आराम से नीचे गिर रहा है। देखते हैं कि इसको चोट लगती है नहीं। यहाँ पर ये फ्रैंकलिन गिर चुका है, लेकिन इसकी यार वाकई में हाई हेल्थ तो आधी जा चुकी है, लेकिन अच्छा हुआ कि मून ग्रेविटी थी तो इतना ऐसे चोट नहीं आई। अभी मैं स्टिकी बॉम्ब फेंक कर देखता हूँ। यहाँ पर भाई साहब स्टिकी बॉम्ब भी देखो कि अभी भी ये यार हवा में घूम रहा है, इसको एक्टिवेट भी मैंने हवा में ही कर दिया। वाह भाई मज़ा आ गया। गाइस अगर आपको भी ये गेम अपने मोबाइल में फ्री में बिल्कुल इजी वे में डाउनलोड एंड इंस्टॉल करनी है तो स्क्रीन पर जो आपको वीडियो शो हो रहा है लेफ्ट वाला, जल्दी से इसमें आ जाओ। इसके अंदर मैंने ये सिखाया है कि इस गेम को कैसे आप फ्री में डाउनलोड एंड इंस्टॉल कर सकते हो।